हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, सर्वाधिक धन राष्ट्रीय कोष में किस माध्यम से जमा होता है? इसका सही आंसर है, सर्वाधिक धन राष्ट्रीय कोष में उत्पादक शुल्क के माध्यम से जमा होता है। अगला क्वेश्चन है, महिला की साक्षरता दर सबसे ऊंची किस राज्य में है? इसका सही आंसर है, महिला की साक्षरता दर सबसे ऊंची केरल राज्य में है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बनाया गया? इसका सही आंसर है उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा का सभापति किसके द्वारा चुना जाता है? इसका सही आंसर है, राज्यसभा का सभापति संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा सदस्यों के द्वारा चुना जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय लोक सेवक को संविधान का कौन सा अनुच्छेद सुरक्षा प्रदान करता है? इसका सही आंसर है अनुच्छेद 311 भारतीय लोक सेवक को सुरक्षा प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? इसका सही आंसर है केंद्रीय मंत्रिमंडल राष्ट्रपति का अभिभाषण तैयार करता है। अगला क्वेश्चन है, चुनाव के दौरान सभी चुनाव प्रचार कब रोक दिए जाते हैं? इसका सही आंसर है चुनाव के दौरान सभी चुनाव प्रचार वास्तविक मतदान के 48 घंटा पहले रोक दिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलवाता है? इसका सही आंसर है मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ दिलाता है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नवी सूची में सम्मिलित किया गया है? इसका सही आंसर है तमिलनाडु के आरक्षण विधेयक को। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देता है? इसका सही आंसर है लोकसभा का सदस्य अपना त्याग पत्र लोकसभा अध्यक्ष को देता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद 360 में किसका प्रावधान है?
इसका सही आंसर है संविधान के अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपात का प्रावधान है। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? इसका सही आंसर है राज्यसभा में राष्ट्रपति 12 सदस्यों को मनोनीत करता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा का गठन किस योजना के अंतर्गत प्रस्तावित किया गया था? इसका सही आंसर है संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत प्रस्तावित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? इसका सही आंसर है भारत के चौथे राष्ट्रपति वीवी गिरी थे। अगला क्वेश्चन है, एकमात्र कौन सा अधिकारी किसी भी सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है? इसका सही आंसर है भारत का अटार्नी जनरल किसी भी सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है। अगला क्वेश्चन है, भारत की स्वतंत्रता के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? इसका सही आंसर है भारत के स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष आचार्य जे बी कृपलानी थे। अगला क्वेश्चन है, संविधान के चौवालीसवें संशोधन से किस मौलिक अधिकार को वापस ले लिया गया? इसका सही आंसर है संविधान के चौवालीसवें संशोधन के मौलिक अधिकार से संपत्ति के अधिकार को वापस ले लिया गया। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? इसका सही आंसर है संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों का वर्णन है। अगला क्वेश्चन है, संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? इसका सही आंसर है संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा का स्पीकर करता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान में कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? इसका सही आंसर है संविधान में ग्यारह मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी करें।